गाइज आज मैं बात करने वाला हूँ Node JS के ट्यूटोरियल्स में कि इवेंट मॉड्यूल होता क्या है, इसका यूज़ क्या है। बेसिकली आपने जावास्क्रिप्ट में देखा होगा कि इवेंट हैंडलिंग आप कैसे कर रहे होते हैं, जैसे लाइक अगर बटन पे आ, कोई क्लिक करे तो एक अलर्ट पॉपअप मैसेज आ जाए, या कुछ एजेक्स रिक्वेस्ट हो जाए वहाँ पे, या कुछ भी समथिंग आप पेज पर स्क्रॉल भी करते हैं तो वो भी एक इवेंट कहलाता है, ठीक है। तो इवेंट को हम कैसे यूज कर सकते हैं अपने Node JS में, तो वो आज हम देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मेरी एक यहाँ पे ऑलरेडी फाइल बनी हुई है फोल्डर के अंदर, इवेंट मॉड्यूल के अंदर। तो ये आपने ट्यूटोरियल्स नहीं देखे हैं बाकी के कैसे हम यूज कर रहे होते हैं, तो सभी को देख लीजिएगा ट्यूटोरियल्स को, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे कि आप जानते होंगे, अगर मैं कॉन्स्ट एफ एस करके यहाँ पे अगर किसी आ, फाइल सिस्टम को, मॉड्यूल को यूज करूंगा तो यहाँ पे यूज करना होता है मुझे एफ एस रिक्वायर करना होता है, ठीक है। तो सेम हमें यहाँ पे यूज करना होगा इवेंट्स को, पर इवेंट्स को यूज करने से पहले यहाँ पर आपको क्लास बनानी होती है। तो कॉन्स्ट मैं यहाँ पर यूज करूंगा, एक नेम रख लेता हूँ यहाँ पे इवेंट एमीटर, ठीक है। देखिए ये बेसिकली ये जो है मैं क्लास बनाऊंगा, ये क्लास होगी मेरी, और यहाँ पे मैं कर देता हूँ रिक्वायर। बेसिकली जब भी आप यहाँ पे अगर कॉन्स्ट एफ एस करके जो भी बनाते हो आप, आपने मेरे पिछले ट्यूटोरियल्स देखे होंगे, तो const F S equal to require करके जो भी हम कुछ बना रहे होते हैं, तो बेसिकली जो वेरिएबल होता है ये बेसिकली क्या होता है, आ, जो आपके क्ला, क्लास का ऑब्जेक्ट मिल जाता है, एंड then यहाँ पे क्या कर देते हैं आप उसके द्वारा डायरेक्ट यहाँ पे कॉल कर लेते हैं। पर ये जो है इवेंट एमीटर यहाँ पे एक क्लास है जो कि हम यहाँ पे यूज करने वाले हैं, इवेंट्स नाम का इसके पास एक मॉड्यूल होता है जो कि आपको मैंने बताया। आ, तो आपको सिंपल ऐसे ही करना है। एंड then यहाँ पे देखिए नेम आप कुछ भी दे सकते हैं, पर ये इवेंट एमीटर इसलिए देते हैं कि आपको याद रहे, क्योंकि इवेंट जो होता है आपको एमिट करना होगा आगे चल करके, ठीक है। इसलिए हम यहाँ पे वही नेम दे रहे हैं इवेंट एमीटर। आप कुछ भी नेम दे सकते हैं फिलहाल में, मैं ये नहीं बोल रहा कि नेम चेंज नहीं कर सकते, क्योंकि ये क्लास है, ऑब्वियसली बात है कि क्लास का नेम आप कुछ भी दे सकते हैं अपनी जो कस्टम बना रहे होते हैं, ठीक है। तो कॉन्स्ट करके मैं यहाँ पे एक इवेंट नाम से यहाँ पे एक वेरिएबल बनाने वाला हूँ, जो कि क्या करने वाला है, इस एमीटर क्लास का हम यहाँ पे ऑब्जेक्ट बनाएंगे। तो ऑब्जेक्ट कैसे बनाते हैं, जावास्क्रिप्ट में भी देखा होगा, तो न्यू करके ऑब्जेक्ट बना रहे होते हैं हम, एंड then semi semi colon लगा देते हैं पैरेंथेसिस के बाद, ठीक है। एंड then यहाँ पे जो है कहानी स्टार्ट होती है। तो देखिए जब भी आप यहाँ पे इवेंट्स बनाओगे तो ये जरूरी है कि आप अपने पहले इवेंट को डिफाइन करें एंड then आप उसे यूज कर सकते हैं। लाइक अगर आप जे क्वेरी में यूज करते होंगे तो जे क्वेरी में आप क्या लिखते हो, डॉलर एंड यहाँ पे लिखते हो अपनी जो डॉट क्लास वगैरह या कुछ भी, एंड then dot click लिखते हो, ठीक है। तो सेम ऐसे ही यहाँ पे होता है, बट यहाँ पे ये जरूरी है कि जब भी आप यहाँ पे कोई इवेंट बना रहे होते हैं तो उसे यहाँ पर रजिस्टर करवाना होगा, ठीक है। रजिस्टर मतलब एमिट करवाना होगा, ठीक है। तो एमिट मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे एमिट यूज होता है, इसलिए मैंने यहाँ पे यूज किया इवेंट एमिटर। तो देखिए जब भी आप अपना इवेंट बना रहे हो, लाइक मैं यहाँ पे एक इवेंट बना रहा हूँ, लाइक मान के चलिए मैं एक कंसोल डॉट लॉग पर कुछ मैसेज टाइप करने के लिए बनाता हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा इवेंट डॉट एमिट करूंगा, ठीक है। जैसा कि मेरे पहले ही नंबर पे आ गया। तो एमिट करने से क्या होता है, इससे हम रजिस्टर कर रहे हैं अपने इवेंट को अपने Node JS के फाइल में, ठीक है। अगर आप एमिट नहीं करोगे और डायरेक्ट यूज करना चाहोगे तो ऐसा नहीं हो सकता। तो ये ज़रूरी है कि आप उस चीज़ को एमिट कर रहे हो तो उस चीज़ को डिफाइन भी करें, और अगर डिफाइन कर रहे हो तो एमिट भी करें, ठीक है। तो अगर मैं लाइक यहाँ पे मैसेज नाम का एक ये मैं इवेंट क्रिएट कर रहा हूँ, ये मैं एक इवेंट क्रिएट कर रहा हूँ, जैसे आप jQuery में देखते होंगे जावास्क्रिप्ट में, तो वहाँ पे हम क्या कर रहे होते हैं कि अगर मैं jQuery की बात करूँ तो डॉट क्लिक, क्लिक नाम का जो है इवेंट है वहाँ पे, ठीक है। तो ऐसे ही ऐसे ही मैंने यहाँ पे मैसेज नाम का खुद कस्टम एक इवेंट बनाया है और यहाँ पे मैंने इवेंट बना करके ये छोड़ दिया है, ठीक है। एंड then अब अगर कोई मेरे इस इवेंट को अगर डिफाइन करता है, लाइक अगर मान के चलिए मैं, चलिए आपको jQuery के लिए ही एक एग्जांपल लेकर के चलता हूँ। मैंने क्लिक नाम का एक इवेंट बना लिया, ठीक है। मतलब कोई बटन पर क्लिक करेगा एंड then ये ट्रिगर होगा, ठीक है। तो मैंने एमिट कर दिया इस क्लिक इवेंट को, एंड then मुझे ये डिफाइन भी करना होगा कि जब वो क्लिक करेगा तो उस पर हो क्या। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, सिंपल यहाँ पे मैं यूज करूँगा इवेंट डॉट ऑन, ठीक है। जैसे हम देखा होगा कि jQuery में भी हम ऑन यूज कर रहे होते हैं, तो बेसिकली सेम ऐसा ही है यहाँ पे। पर ये क्या कर रहे करेगा यहाँ पे, जब आप इसे डिफाइन कर रहे हो, मतलब अभी क्या है, ये आपने अपना इवेंट रजिस्टर कर दिया, तो भैया आप इसे डिफाइन भी तो करोगे, कहीं ना कहीं डिफाइन करना होगा। तो यहाँ पे आप क्या करें, आप इसको डिफाइन कर रहे हैं एंड then यहाँ पे ये क्या करेगा, कॉल बैक मेथड से ले रहा होता है, तो आप फैट एरो मेथड्स का यूज कर सकते हैं। एंड then यहाँ पे पैरामीटर्स लगा करके यहाँ पे एंड कर दें, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखिए जब भी कोई बटन पर क्लिक करेगा तो यहाँ पर कुछ जो आपका कोड चाहते हैं वो यहाँ पे रन होगा। लाइक मैं चाहता हूँ कंसोल डॉट लॉग हो जाए फिलहाल में, और यहाँ पे लिख दिया है क्लिक इज रनिंग, ठीक है गाइस। तो अभी देखिए हमने क्या किया, सबसे पहले हमने रिक्वायर किया अपने इवेंट्स को एंड then ये इवेंट एमिटर क्लास बन गई एंड then उसका हमने ऑब्जेक्ट बनाया क्लास का इवेंट के पास। पहले हमने क्या किया, पहले एक इवेंट बनाया जो हमारा कस्टम इवेंट है और उसको एमिट कर दिया, मतलब रजिस्टर कर रजिस्टर कर दिया। अब जब रजिस्टर कर दिया तो भैया उसे डिफाइन भी तो करना होगा, वरना क्या पता कोई क्लिक करे और क्लिक करता ही रहे और कुछ आपका चले ना। तो इसलिए ये ज़रूरी है कि आप यहाँ पे डिफाइन कर दें कि क्लिक करे तो कोई क्या चलना चाहिए, ठीक है। तो अभी देखिए ये मैंने सेव कर दिया एंड then मैं फाइल को जो है रन करता हूँ। तो मैं अपने टर्मिनल पर जाता हूँ एंड then यहाँ पे फाइल को जो है रन करूँगा। तो गाइस यहाँ पे मैं रन करता हूँ क्लियर स्क्रीन करके। तो मैं पहले जाऊँगा अपने डायरेक्टरी में, तो मेरी इवेंट मॉड्यूल नाम की डायरेक्टरी है एंड then clear. मैं यहाँ पे रन करता हूँ node index dot J S, ठीक है।
तो क्लिक इज रनिंग नाउ देख सकते हैं गाइस आपके जो है क्लिक इज रनिंग मतलब पास हो रहा है, मतलब चल रहा है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर मैं अब आपको एक चीज़ बताता हूँ कि देखिए अभी आपने जो है इवेंट डिफाइन कर दिया एंड then create भी कर लिया। अगर आपने बाय the way ये जो है इवेंट डॉट एमिट आपने लिख दिया पहले ऊपर एंड then बाद में आप कर रहे हो नीचे उसे डिफाइन, तो ये गलत बात है, ऐसे नहीं कर सकते। आपको यहाँ पे देखिए एरर देखने को मिलेगी, मैं यहाँ पे इसे चला के दिखाता हूँ, node index dot J S. तो यहाँ पे देखिए बेसिकली एरर तो नहीं मिली पर ये चलेगा भी नहीं, ठीक है। पहले यहाँ पे एक एरर आती थी वो अभी आई नहीं है, वरना ये बता देता कि यहाँ पे जो है कि आपने कस्टम अपना इवेंट बनाया तो उसे आप पहले ही कॉल कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी ये चला नहीं है तो देख सकते हैं यहाँ पे, एंड then मैं यहाँ पे इसे ऊपर डिफाइन करता हूँ तो अब ये चलेगा। सेव किया मैंने एंड then यहाँ पे दोबारा से रन करता हूँ तो एंड then ये फाइल जो है यहाँ पे सॉरी जो हमारा इवेंट है वो रनिंग हो रहा है, ठीक है। अब देखिए जो है इवेंट आप यहाँ पे लाइक मान के चलिए आप डिफरेंट तरीके से कॉल कर सकते हैं। लाइक यहाँ पे मैंने दो बार पेस्ट किया, दो बार और पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने दो बार पेस्ट किया एंड then यहाँ पे जो है मैं रन करता हूँ अगेन क्लियर स्क्रीन करके node index dot J S and then click is running, click is running यहाँ पे कॉल हो रहा है। हालांकि आप जे क्वेरी में डॉट क्लिक को एक बार ही यूज कर पाते एक बटन पर, ठीक है। एंड then यहाँ पे जो है आप एक बटन पर कितने भी बार कॉल कर सकते हो और उसका मैसेज चेंज कर सकते हो, ठीक है। तो ये मैंने क्या कर दिया, यहाँ पे हटाता हूँ, एक को रहने देता हूँ, ठीक है। अब देखिए बात यहाँ पे आ जाती है, अभी तो हमने सिंपल मेथड देखा, सिंपल मतलब कैसे चल रहा है। अगर बाय the way हमें पैरामीटर्स पास करने हो तो हम कैसे करेंगे इसमें, तो पैरामीटर्स पास करने के लिए आपको करना क्या है, जब आप यहाँ पे एमिट कर रहे हो किसी भी इवेंट को, तब यहाँ पे आप क्या करें उसके साथ पैरामीटर्स पास कर दें। लाइक मैं यहाँ पर अब आपको एक सम करने वाला इवेंट करने दिखाने वाला हूँ कि अगर मतलब कोई बटन पर क्लिक करे देन क्या हो आपका सम चल जाए। अभी देखिए हम बटन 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 बोल रहे हैं जब से, पर बटन पे क्लिक कर नहीं करके दिखाया, वो हम फ्रंट एंड पे कर रहे होते हैं, तब हम ये जो है अपने एमिट को ट्रिगर करवा सकते हैं, जो हमारा क्लिक है उसको हम चला सकते हैं कि जब बटन पर क्लिक हो रहा है तो ये वाला हमारा ट्रिगर हो जाए, ठीक है। वो हम आगे के ट्यूटोरियल्स में देखेंगे, पर बेसिक आपको जानना जरूरी है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक सम नाम का एक इवेंट बनाता हूँ और सम नाम का एक इवेंट बनाऊंगा तो यहाँ पे भी मुझे सम लिखना होगा एंड then यहाँ से हम इसको कंसोल डॉट लॉग में से हटा देते हैं। तो मुझे यहाँ पे देखिए सम जहाँ पे मैंने पास किया और जहाँ पे मैंने रजिस्टर किया अपना इवेंट, वहाँ पे मैं क्या करूँगा, जितने भी पैरामीटर्स आप चाहते हैं, लाइक जो जो कॉमा लगा के आप जितने भी चाहते हो आप उतने पास कर सकते हैं, ठीक है। मैं दो ही चाहूँगा क्योंकि मेरे को दो ही वैल्यू यहाँ पे ऐड करनी है, ठीक है। टेन एंड ट्वेंटी मैंने यहाँ से पास किया एंड then ये मुझे गेट कहाँ पे करनी है, यहाँ पे इस पैरामीटर्स में चली जाएंगी, ठीक है, एक्स कॉमा वाई, तो ये पैरामीटर्स में आ गई। एंड then मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ sum is plus x plus y, ठीक है। एंड then ये जो है आपको आउटपुट दे देगा। एंड then जैसे ही मैंने देखी यहाँ पे रजिस्टर तो कर ही दिया है और क्लियर स्क्रीन करके node index dot J S करता हूँ तो सम इज थर्टी आ चुका है। तो ऐसे यहाँ पर जो है आपका इवेंट एंड इवेंट एमिटर यहाँ पे यूज हो रहा होता है। इवेंट एमिटर इसलिए हम बोलते हैं यहाँ पे क्योंकि ये एमिट करने का काम कर रहा है। हालांकि आप जो है इसका नेम चेंज कर सकते हैं, लाइक मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, मान के चलिए कोई भी नेम रख सकते हैं। फिलहाल में मैं यहाँ पे रख लेता हूँ सम इवेंट, ठीक है, मैंने सम इवेंट रखा। पर ये ज़रूरी है कि यार अपना अपना जो है स्मॉल मतलब वो सॉरी कैपिटल लेटर लिखें अपना पहला लेटर। तो मैं यहाँ पे जो है कैपिटल लिख लेता हूँ, हालांकि कोई फ़र्क नहीं है, आप स्मॉल लिखें चाहे कैपिटल लिखें। एंड then अभी अगर आप यहाँ पे देखिए अब मैंने यहाँ पे क्लास वही सेम यूज़ की है, हालांकि इवेंट एमिटर ही यूज़ करना चाहिए कि मतलब पता रहना चाहिए, नेमिंग आपको सही देनी चाहिए, ठीक है। पर हालांकि अभी भी चलेगा, देख सकते हैं गाइस अभी भी चल रहा है, पर नेमिंग आपको वही रखनी चाहिए जो उसका काम है या यूज होने वाला है, ठीक है। हालांकि चलने को तो ये एक्स वाई जेड से भी चल जाएगा, अगर मैं यहाँ पे यूज करूँ X Y Z and then small X Y Z use किया है मैंने, एंड then मैं यहाँ पे भी एक्स वाई जेड यूज़ करता हूँ, एंड then यहाँ पे क्लियर स्क्रीन करके चलाता हूँ अगेन, तो यहाँ पे अभी भी चलेगा। पर ये ज़रूरी है कि नेमिंग कन्फ्लिक्शन ना हो, इसलिए आप यहाँ पे जो है नेम बढ़िया दें और तरी-, तरीके से दें। तो I hope अगर आपको लेक्चर पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें एंड then channel को सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं यहाँ पे अपना Programming Experience अदा करता रहता हूँ, शेयर करता रहता हूँ। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट ट्यूटोरियल में, जो कि आपको हेल्पफुल रहने वाला है।